उत्सव के इस माहौल में आज इस पवन पावन दिन रोजगार मेले में 51,000 नौजवानों को सरकारी नौकरी के नियुक्ति पत्र दिए जा रहे हैं। मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, देश के लाखों युवाओं को भारत सरकार में परमानेंट सरकारी नौकरी देने का सिलसिला लगातार जारी है। बीजेपी और एनडीए शासित राज्यों में भी लाखों युवाओं को नियुक्ति पत्र दिए गए हैं। और अभी अभी Haryana में तो नई सरकार बनते ही 26,000 युवाओं को नौकरी का उपहार मिला। और आप में से जो Haryana से परिचित होंगे उनको पता है, इन दिनों Haryana में एक उत्सव का माहौल है, नौजवान प्रसन्न है। और आपको पता है, Haryana में हमारी सरकार की पहचान, हमारी सरकार की पहचान विशेष पहचान है। वहां की सरकार की पहचान है, वो नौकरी देती तो है, लेकिन बिना खर्ची, बिना पर्ची वहां नौकरी देती है। मैं आज Haryana सरकार में नियुक्ति पत्र पाने वाले 26,000 नौजवानों को भी विशेष बधाई देता हूं। Haryana में 26,000 और आज इस कार्यक्रम में 51,000। साथियों, देश के युवाओं को ज्यादा से ज्यादा रोजगार मिले।
केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों से अपने नियुक्ति पत्र प्राप्त करने जा रहे हैं। इस कार्यक्रम को आरंभ करने के लिए मैं सर्वप्रथम माननीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी से स्वागत संबोधन के लिए अनुरोध करता हूं।
परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी, रोजगार मेला का ये क्रम जो आपकी प्रेरणा और आपकी कल्पना से 22 अक्टूबर 2022 को प्रारंभ किया गया था, उसका एक और आयोजन, एक और किश्त लेकर के हम आज फिर से आपके सामने उपस्थित हैं। हर बार की तरह आज भी आपने अपने बहुमूल्य समय से कुछ एक पल निकाल करके हमारे बीच रह करके हमारी हौसला अफजाई की है। आपका बहुत बहुत आभार। हर बार की तरह आज भी देश के भिन्न भिन्न क्षेत्रों से 40 स्थान इस कार्यक्रम से जुड़ चुके हैं, जो आपका संबोधन सुनने के लिए मुंतजर हैं। हर बार की तरह इस बार भी आपके द्वारा बटन दबाते ही एक ही वक्त में इक्यावन हजार से अधिक नियुक्ति पत्र जारी कर दिए जाएंगे, जिनको प्राप्त करने वाले उम्मीदवार भारत के भिन्न भिन्न राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में फैले हुए हैं। नियुक्ति पत्र के साथ ही इन सभी कर्मियों को मिशन कर्मयोगी प्रारंभ का विकल्प भी उपलब्ध करवा दिया जाएगा, ताकि वो अपने नए दायित्व के निर्वाह के लिए अपने आप को शिक्षित प्रशिक्षित कर सके।